कलाएँ किस तरह से दृष्टि का विकास करती हैं, इस पर बात कर रहे हैं। कलाएँ हमारे भीतर की यात्रा पर ले जाती हैं। जिस तरह की बाह्य यात्रा कोई कला वस्तु हो सकती है, वो कलाएँ हमारे भीतर की यात्रा पर भी हमें ले जाती है। और ये जो यात्रा है, ये इतनी अमूर्त है, इतनी महीन है और इतनी आनंददायक है कि हम उसको स्थूल रूप में व्यक्त नहीं कर सकते। मैं अभी उदाहरण की बात कर रहा था कि हम किस तरह से अपनी दृष्टि का विकास करते हैं या दृष्टि का विस्तार पाते हैं कलाओं के बहाने। मैंने अभी एक उदाहरण दिया था कि अगर प्रभा आत्रे कोई भजन गाती है, कोई राग गाती है, भीम पलासी गाती है या भूप गाती है, तो आप देखिएगा कि वो अगर किसी का आह्वान कर रही है तो हम हम उस, उन स्वरों के सहारे कहीं पार पहुँच जाते हैं। हाँ हमारा हमारा संबंध कहीं और आगे की ओर बढ़ जाता है। या अब हम अगर नाटक देखते हैं तो आप देखिए कि मोहन राकेश का मान लीजिए नाटक चल रहा है आषाढ़ का एक दिन, तो हम जब एक सामान्य शब्दों को, सामान्य वाक्यों को प्रयोग में करते हैं, तब वो वहीं तक सीमित रहता है, उसकी अर्थवत्ता अभिधा तक सीमित रहती है। लेकिन वही वाक्य जब संवाद के रूप में किसी नाटक का अंग बन जाता है, अर्थात किसी कला का अंग बन जाता है, तब वही संवाद आपको अपनी दृष्टि को बहुत दूर तक ले जाने में सहायक हो जाता है। और हम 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 कई बार चौंक जाते हैं कई छोटे संवादों को सुनकर, छोटी राग को सुनकर, छोटे चित्र को देखकर। ये ये जो काम होता है, ये इतना इतना महीन और इतना इतना आ, कला की ओर से इतना खूबसूरती से किया जाता है, नैसर्गिक रूप से किया जाता है कि हम आनंद का अनुभव करते हैं। आपको मैं बताऊँ कि जैसे लोक कलाएँ हैं, लोक कलाओं का हमारी एक तल होता है हमारी आवश्यकता का। हम किसी भी वस्तु, किसी भी चीज़ को उपयोगिता के तल पर लेते हैं, लेकिन जब हमारी उपयोगिता वाला वाली पूर्ति हो जाती है, हम किसी चीज़ को प्राप्त, उससे जो सामान्य जीवनचर्या की चीज़ करना चाहते हैं वो जब हो जाती है, तब हम थोड़ा और आगे बढ़ना चाहते हैं। और ये जो ये जो आगे बढ़ना चाहते हैं, इस अभीप्सा को, इस प्यास को पूर्ण करती है, इस इस प्यास का पानी कलाएँ हैं। मान लीजिए लोक कलाएँ हैं, आप देखिए घर अपनी अपनी आपूर्ति करता है रहने की, वो आपको बारिश से बचाता भी है और धूप से बचाता है और भी। लेकिन उसी घर पर जब हम मांडने बांध मांड देते हैं, उसी घर के चौक में कुछ चित्र बना देते हैं, तो वो घर पर आई हुई वो कला आपके मानस में उस घर नामक प्रत्यय का विस्तार कर देती है और आप वहाँ पर कुछ भावात्मक रूप से अलग तरह से जुड़ जाते हैं। वो घर, उस घर के मालिक आप हैं या नहीं, आपका संबंध उससे बहुत गहरा हो जाता है। और ये ये तमाम तरह की चीज़ें उसी को लेकर है। अगर हम पुरानी बावड़ियों को देखेंगे तो उन, उनके साथ भी यही यही संबंध है कि हम पानी निकालने के लिए एक छोटी सी व्यवस्था कर दी जा सकती थी, लेकिन उसी पानी निकालने वाले स्थान पर कितनी तरह से उनको उनको बुना गया है, उनको घड़ा गया है कि कितनी तरह की पावड़ियाँ बनाई गई है, कितनी तरह के झरोखे वहाँ लगाए गए हैं, उन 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 सीढ़ियों को कितनी तरह से सजाया गया है। ये सारा ये ये सारा प्रपंच जो किया जा रहा है, असल में वो वो कलाओं से जुड़ने के लिए किया जा रहा है। और कलाओं से जुड़ने का अर्थ ये है कि हम उन कलाओं के बहाने थोड़ा और विस्तीर्ण होते हैं, थोड़ा और आगे बढ़ते हैं। तो हमारी हमारी आवश्यकता को लेकर जो चीज़ें दुनिया में बनी हैं, मनुष्य की यात्रा उससे आगे उस, उसकी आंतरिक अभीप्सा को शांत करने के लिए प्रयत्नशील रही है। वो मनुष्य हमेशा अपनी यात्रा को बढ़ाना चाहता है और उस उस बढ़ती हुई यात्रा में गुणात्मकता का जो सबसे बड़ा पहलू है वो हमारी कलाएँ हैं। आप आप अगर देखेंगे कि रविंद्रनाथ टैगोर, हम हजार चेहरे रोज देखते हैं। अगर रविंद्रनाथ टैगोर कोई चेहरा बना रहे हैं या अकबर पदमसी बना रहे हैं या आपके अतुल डोडिया बना रहे हैं, तो जो वो वो जो सामान्य चेहरा है, उस सामान्य चेहरे को जब हम देखते हैं तो हम केवल आंख, नाक, कान ही नहीं देखते, हम उस आंख, नाक, कान के सहारे उस चेहरे की वृत्त या वक्र रेखा के सहारे उस चेहरे के पार चले जाते हैं। हम हम किसी भी चित्र को, किसी भी रूप को जब देखते हैं तो वो देखना उस रूप के भौतिक उपस्थिति का प्रमाण नहीं है, वो उस रूप का एक प्रयास है जो उसके दर्शक को अपने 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 उपकरण द्वारा कहीं और ले जाता है। और ये जो कहीं और जाना है, ये इतना महीन है, इतना सुंदर है कि इसको हम कलाओं का नाम देने देते हैं। अनेक तरह की चीज़ें हमारे सामने लगातार आती हैं। आज का जो विषय है वो दृष्टि है। कलाओं, कलाएँ हमारी दृष्टि का विस्तार करती हैं। कहा गया है कि दृश्यते अनेन इति दर्शनम। यहाँ दृष्टि का आशय देखने से है, यहाँ दृष्टि का आशय दर्शन से है। यहाँ दर्शन का अर्थ अनेक भंगिमाओं के साथ में है। और ये दर्शन है क्या?
ये दर्शन है हमारे भीतर की आँखों से देखना। मैं मैं आध्यात्मिक पक्ष को लेकर बात नहीं कर रहा हूँ, मैं केवल उसके उस पक्ष को लेकर बात कर रहा हूँ जिस पर हमारा पूरा भारतीय वांग्मय और हमारी पूरी भारतीय संस्कृति का चिंतन टिका हुआ है। तो ये जो दृश्यते अनेन दर्शनम, ये ये जो देखना है, ये जो दृष्टता है, ये दृष्टता ही हमारी पूंजी है। अब इस पूंजी को संपन्न या इस पूंजी में बढ़ापा किसने किया है? कलाओं ने किया है। उसको हम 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 अलग तरह से आ, समझ सकते हैं कि ये जो देखना है, ये जो दृष्टि है, ये किस तरह से हो सकती है। तो हम हम दो तरह से चीजें देखते हैं। एक तो यह है कि हम जब आ, किसी चीज, मान लीजिए मेले को देखते हैं, एक मेला देखने हम गए हैं, तो लोक को देखना, लोक का होकर देखना और लोक से पार देखना, ये ये इसके चरण हो सकते हैं। जब हम मेला देखने गए हैं तो हम मैं एक मेले का हिस्सा हूँ, ये एक भाव है, ये एक बहुत सामान्य भाव है। और उस मेले में अगर 2000 या 5000 की भीड़ है तो वो वो सब उस उस मेले का हिस्सा है। लेकिन मेला कब कला बन जाता है? जब आप उसके दृष्टा हो जाते हो। मैं मेले में एक हिस्सेदार हूँ, मेरा ये किरदार एक सीमित पायदान पर आ जाता है जब मेरे मन में मेरी अपनी दृष्टि से, मेरे अपने भावों से, मेरे अपने चिंतन से जब मैं उस मेले को एक दृष्टा के रूप में देखने लग जाता हूँ। और जब मैं दृष्टा के रूप में देखता हूँ तब मैं सर्वस्व या अस्तित्व के साथ जुड़ने की ओर जुट जाता हूँ। ये जो देखना है, ये जो दृष्टि का विस्तार है, ये विस्तार ही आप, आ, आ, ये विस्तार ही आपका कलाओं से जुड़ना है। आ, मुझे आवश्यकता की चीज़ें मेले से खरीदनी है और मेले में मनोरंजन लेना है, वो सब सामान्य क्रियाओं से आगे का जो पल है वो है उस मेले को साक्षी के रूप में देखना। और ये मेले का तो एक सामान्य उदाहरण है, इसके बहाने हम अनेक अनेक उदाहरण दे ले सकते हैं। हम किसी रंगकर्म को देखते हैं, किसी कलाकार को अभिनय करते देखते हैं, या हम किसी को वाद्य यंत्र बजाते देखते हैं, तो वो जो उसकी सामान्य क्रिया है और उस उस उपकरण से निकलने वाली सामान्य ध्वनियाँ हैं, उन ध्वनियों में रचा बसा जो कलात्मक आयाम है वही हमें बहुत आगे ले जाता है, वही हमें कुछ कुछ संपन्न कर जाता है। हम हम कलाओं के सहारे कै, कैसे आगे बढ़ेंगे, दृष्टि का विस्तार कैसे है? अगर इसको और सरल शब्दों में समझें तो हम देखते हैं कि उसका जो सबसे महत्वपूर्ण उपकरण है कलाओं का, वो है लय। ये जो लय है, इस लय को आप सुबह से लगाकर रात तक अपनी पूरी दिनचर्या में देख सकते हो। और जब जब हम इस लय को पकड़ने की कोशिश करते हैं तो हम अंदर से आह्लाद महसूस करते हैं। एक कलाकार ये करता है कि इस प्रकृति में उपस्थित लय को अपने तरीके से, अपने माध्यम से अभिव्यक्त कर देता है। प्रत्येक व्यक्ति बिना लय के जीवित नहीं रह सकता, लेकिन जब अज्ञात में होती है लय, तब हम सामान्य ही रहते हैं। लेकिन उसी लय को जब किसी कलात्मक रूप में बाँध दिया जाता है तो वो हमारे दृष्टि का विस्तार करने को आतुर हो जाती है या हमारी दृष्टि का विस्तार हो जाता है। इसको हम अगर आप देखेंगे कि कोई झरोखा बना है, कोई नृत्य कर रहा है, अब जब हम नृत्य की मुद्राओं को देखते हैं तो वो मुद्राएँ आपके उस उस नर्तक के आंगिक संचालन के द्वारा आपके भीतर के भीतर भीतर के रस को प्लावित करती हैं। थिरक वो कहीं बाहर रहे हैं, लेकिन उस कलाकार ने उस कला के बहाने आपके भीतर रस उत्पन्न किया। और ये जो रस की निष्पत्ति है, ये जो रस आपके भीतर आया है, इस रस का स्वीकार करना ही दृष्टि का विस्तार है। किसी रस को अनुभूत करना ही दृष्टि का विस्तार है। आध्यात्म में इसको और आगे ले जाकर अनेक लोगों ने अलग अलग तरीके से कहा है। कोई इसको आनंद कहता है, कोई इसको ब्रह्मानंद सहोदर रसपान कहता है, कोई किसी भी रूप से अनुभूत कर सकता है। लेकिन असल बात यह है कि जब हम उपस्थित है, उस उपस्थित को कुछ अतिरिक्त के रूप में महसूस कर पाते हैं, वो काम कलाएँ करती है और उस, उसको महसूस ना ही कलाओं से गुजरना है। ये इस इस संबंध में मैं, मेरा पहला मत था। मैं, हम कलाओं पर जब बात कर रहे हैं तो एक चीज़ बहुत शिद्दत के साथ में मैं महसूस कर रहा हूँ कि एक होता है एजुकेशन। अभी ही मैं थोड़ी देर पहले ही कहीं बात कर रहा था तो मुझे महसूस हो रहा था और ये लगातार दसियों सालों से मुझे लगातार लगता रहा है कि ये जो ज्ञान है, ये ज्ञान हमारे उस रस निष्पत्ति में, उस कलात्मक बोध में, उस आनंद की अवस्था में जाने में कितना मददगार है। और आ, मैंने ये पाया कि ज्ञान, शिक्षा जो है, ये जो ज्ञान है, ये ज्ञान आपको आपको सुविधाओं के तल पर और सामान्य तल पर प्रकृति की जीवनचर्या की चीज़ों को लेकर आपको संपन्न कर सकता है। लेकिन जानकारियाँ ये ज्ञान दे सकता है, लेकिन ज्ञान या शिक्षा आपको दृष्टि नहीं दे सकते। कम से कम इतना तो ज़रूर है कि वो उस उस दृष्टि में सहायक हो सकते हैं, लेकिन उस उस दृष्टि की पूर्णाहुति ज्ञान के द्वारा नहीं हो सकती। और अगर ऐसा होता तो अभी तक इतने अनपढ़ यानी बिना पढ़े लिखे कवि महान रसों से कैसे गुजरे हैं? इतने सारे हम जब बहुत हज़ारों सालों से अभी तक की अगर साहित्यिक विचारधारा को देखते हैं, साहित्यिक अवदान को देखते हैं, कलात्मक अवदान को देखते हैं तो वहाँ वहाँ ये बहुत साफ हो जाता है कि शिक्षा ने उनको किसी किसी स्थल पर कौशल से युक्त किया होगा। लेकिन दृष्टि से संपन्न होने के लिए क्या किया जा, दृष्टि से संपन्न कैसे हुआ जा सकता है? ये हुआ जा सकता है हमारे अपने कलात्मक अनुभव से। शिक्षा आपको अनुभव कराना दे सकती है, लेकिन अनुभव करना ये हमारे निज पर निर्भर है। और ये जो निज है, इस निज को हम तर्कातीत यदि ले जाते हैं तभी संभव है कि हम हम किसी कला के बहाने अपनी दृष्टि का विस्तार कर पाएंगे। आ, मैं आपको आ, इस तरह से बताऊंगा कि गायतोंडे जो हमारे भारत के महान चित्रकार रहे हैं, वो तो एक बार हुसैन का तो कथन भी आया है कि मैं पॉपुलर ज़रूर हूँ लेकिन जीनियस आप हो, वे गायतोंडे से कहते हैं। तो ये जो ये जो आ, उनकी जिन जिन जीनियस की हम बात कर रहे हैं, उनकी एक बहुत सरल सी बात है कि वो जब चित्र बनाते थे तब घंटों घंटों कैनवास के पास बैठा रहा करते थे। मैंने उनकी जब जीवनी को पढ़ा तो मुझे ताज्जुब हुआ कि किस तरह का व्यक्तित्व है, एकदम अबूझ। और जब उनके व्यक्तित्व को हम गहरे तरीके से देखते हैं तो पाते हैं कि वो जो उनका उनका जो कलात्मक अवदान है वो वो अनुपम है। अब उस अनुपम अवदान के पीछे क्या चीज़ है? वो इसलिए है कि वो वो प्रकृति से एकाकार करते थे, प्रकृति के साथ में अपने अपने अनुभव को संपन्न करते थे। इसीलिए वो घंटों घंटों समुद्र के किनारे बैठे रहा करते थे। अगर किसी पेड़ को देख रहे हैं तो देर तक देख रहे हैं। अब यहाँ पर ये जो देखना है, ये पेड़ के रूप तक देखना नहीं है, ये पेड़ की केवल शाखाओं, डालियों, पत्तों को देखना नहीं है। ये जो उनका देखना है, ये देखना है अपने आप को उस पेड़ से उस तरह से जोड़ लेना कि आपके भीतर कोई द्वैत न रहे, इसको शंकराचार्य ज्ञाता ज्ञेय अभेद की बात करते हैं। ये जो जानने वाला है और जो जाना जा रहा है, इन दोनों के बीच में कोई भेद न रहना। और कलाएँ आपको ज्ञाता ज्ञेय के भेद से बहुत परे ले जाती हैं। जब कोई चित्र देख रहा होता है और कोई चित्र उपस्थित होता है तो ये जो चित्र है ये ज्ञेय है, यानी कि इसको देखा जा रहा है, और ये जो चित्र देखने वाला है वो ज्ञाता है। लेकिन ये दोनों ही स्थिति जब होती है तब वो अपूर्ण स्थिति होती है। आ, स्थिति जब अपनी संपूर्णता को तभी पा सकती है जब चित्र चित्र न रहे और देखने वाला देखने वाला न रहे, यानी कि दोनों का जो एकाकार है, ये जो अभेद है, ज्ञाता ज्ञेय का भेद, ये अभेद तक पहुँचाने का काम कला करती है। क्योंकि आप देखोगे कि आप सामान्य चीजों से कभी कभी चौंकते नहीं हो, कभी स्थितप्रज्ञ नहीं हो सकते, कभी स्तब्ध नहीं हो सकते। तमाम तरह की कलाएँ ही आपको स्तब्ध करती हैं। और ये जो स्तब्धता है ये सामान्य मनुष्य की कुछ क्षणों की हो सकती है। जब आप इसमें बहुत गहरे अगर इस इस यात्रा में गुजरते हैं, इस अनुभव से गुजरते हैं, तब ये स्तब्धता, तब ये मौन, तब ये एकांत आपके साथ में आपको पूरी सृष्टि से, इस ब्रह्मांड से जोड़ देता है। तब आप आप नहीं रहते, ब्रह्मांड ब्रह्मांड नहीं रहता। ये जो एकत्व है, इसी एकत्व को लाने में कलाएँ अपना योगदान देती हैं। आ, आ, ऐसे अनेक अनेक मेरे पास में उदाहरण हैं कि जिसमें आपको कैसे संपन्न करती हैं कलाएँ। प्रयाग शुक्ल जी कहते हैं, मेरे से आ, जब वो आ, मैंने जब उनका संवाद किया था, हम साथ में रहे, वे कह रहे थे कि मैं जब यक्षिणी को देखता हूँ पटना म्यूजियम में, तो मुझे पता ही नहीं चलता कि मैं तीन घंटे चार घंटे से एक उस पाषाण की मूर्ति के समक्ष खड़ा हूँ। अब कोई व्यक्ति तीन या चार घंटे किसी एक ही वस्तु के सामने खड़ा है तो आप समझ सकते हैं कि वो उसका खड़ा होना और उस वस्तु का केवल भौतिक मूल्यांकन नहीं हो सकता। वो जो वस्तु है, उस वस्तु से, उस वस्तु में जो कला की संपन्नता है, वही आपको वहाँ तक ले जाती है। और यहाँ पर इस, इस उदाहरण से हम ये देख रहे हैं कि हम कलाओं के द्वारा जो उपस्थित है उससे पार जा सकते हैं, उसके पार देख सकते हैं, उसके पार अनुभूत कर सकते हैं। हम बहुत सारी चीजें देखते हैं कि एक कोई पुराने बर्तन है, अब आप देखिए कोई लोटा बना हुआ है, कोई घड़ा बना हुआ है, उस पर मीनाकारी की गई है, उसको भिन्न तरह से अलंकृत किया गया है, उस पर नक्काशी है, उसकी ज़रूरत क्यों है? पानी भरने का पात्र ही चाहिए था तो वो वो सामान्य बनाया जा सकता था। उस घड़े के साथ में या उस उस पात्र के साथ में एक अतिरिक्त मेहनत क्यों जोड़ी गई है? असल में ये जो उदाहरण है कि हम एक घड़ा देख रहे हैं और उसके साथ में नक्काशी की गई है। जीवन के तमाम आयामों में, जीवन की तमाम चीजों में प्रत्येक मनुष्य इस बात को लालायित रहता है कि वो अपनी यात्रा को, वो अपनी दृष्टि का विस्तार चाहता है, और जब वह विस्तार चाहता है तो वह उसकी उपयोगिता से आगे बढ़ता है और उसको स्थित प्रज्ञ उसमें होने की कोशिश करता है, उस एकत्व को प्राप्त करने की, या उससे पहले वाले तल आनंद की बात करें तो उस आनंद को प्राप्त करने के लिए, उस रस को प्राप्त करने के लिए वो अतिरिक्त काम करता है। और ये जो अतिरिक्त है, यही कलाएं हैं। हम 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 एक चीज और देखेंगे, आप आप प्रकृति की किसी, हम तो चीजें घड़ते हैं क्योंकि हम मनुष्य हैं और हमारी आ, हमारे बुद्धि प्रकल्प दूसरी चीजों से थोड़ा ज्यादा सक्रिय हैं, अगर पेड़ों से ले लो या पशुओं से ले लो तो। लेकिन आप आप एक चीज को महसूस कीजिएगा कि कलाएं कहाँ नहीं हैं। कलाएं सबसे बड़ा तो ये है कि प्रकृति के आप आप सारी चीजों को अगर नोट करेंगे, आप देखेंगे कि सारे पहाड़, चाहे वो यहाँ मेवाड़ में हो या आपके विंध्य की स्थल वाली भूमि पर हो या अफ्रीका में हो, सारे ही पहाड़ पूरी लय में हैं। सारे ही पेड़, चाहे वो यहाँ हो या और कहीं हो, सारे ही पेड़ अपनी लय में हैं। सारी ही नदियां अपनी लय में हैं। सारी चट्टानें, सारी मिट्टियां, सारे रेगिस्तान, सारा समुद्र, सब कुछ लय में है। और मनुष्य इतना बौना है कि इनकी लय में एक भी कमी नहीं निकाल सकता। आप अगर प्रकृति की किसी भी चीज को, जिसको प्रकृति निष्पन्न कर रही है, उसकी लय इतनी गहरी है कि आपकी क्षमताएं उस तल की नहीं है। लेकिन मैं कांट को यहां पर लाऊंगा, इमैनुअल कांट को। वे इस बात को आगे करते हैं कि प्रकृति से जो हमारी भिन्नता है वो ईश्वर प्रदत्त ये है कि हम संकल्प की स्वतंत्रता से संपन्न हैं। मसलन ईश्वर ने केवल केवल मनुष्य को ये ये शक्ति दी है कि वो संकल्प कर सके, शुभ संकल्प कर सके, और उन शुभ संकल्पों के सहारे यदि उससे कुछ संभव है तो वो कुछ कर सके। और ये जो कुछ करना है, ये सामान्य जीवन का करना नहीं है, ये वो करना है जो कलात्मक है, ये वो करना है जो हमारे रस का प्लावक हो सकता है। और ये जो रस प्लावन है, इसके लिए अनिवार्य शर्त है कि वो कला से निबद्ध हो या कलामय हो। कला का अपना बहुत विस्तृत आयाम है। आप किसी भी तरह की कलाओं की अगर हम बात करते हैं तो वो सारी की सारी चीज़ें, वो सारा का सारा आयाम आपको आपको कहीं न कहीं एक लय में ले जाता है। मैं अगर आप इसकी, अगर हम दृष्टि के विस्तार की बात करें तो इसके एक दूसरे पहलू पर बात करना चाहूँगा। बहुत सारे कलाकार हो सकता है इस कार्यक्रम को देख रहे हों। वो है कि हम जब कलाओं के बहाने दृष्टि का विस्तार करते हैं तो इसका सरलीकरण यह भी है कि हम मूर्त से अमूर्त की ओर जाते हैं, हम विश्लिष्ट से संश्लिष्ट की ओर जाते हैं, हम कठिन से सरल की ओर जाते हैं, हम दृश्य से अदृश्य की ओर जाते हैं। और ये जो चरण है कलाओं का रूप से अरूप की ओर जाने का चरण, ये बहुत महत्वपूर्ण चरण है। आप देखोगे कि सारी ही चीजें रूप से शुरू होती हैं, लेकिन जब वो अपनी यात्रा में आगे बढ़ जाती हैं तो वो अरूप की ओर गमन करना शुरू कर देती हैं और कलाएँ वही करती हैं। और एक जो चरम अवस्था है कला की, उस अवस्था में तो जिसको भूमा अवस्था कहा गया है दर्शन में, उस उस अवस्था में तो कुछ शेष ही नहीं है। ये सोचने वाला भी शेष नहीं है कि शेष नहीं है। उससे पूर्व वाला जो कला का आयाम है वो है रूप से अरूप की ओर जाना। बहुत सारे आधुनिक कला के चित्रकार हैं, आप आपने उनकी पेंटिंग्स देखी होंगी। बहुत सारे शिल्पकार हैं। मैं बात करूँ यदि कि हिम्मत शाह हैं हमारे राजस्थान के एक बड़े स्कल्प्टर। आप वो जो रूप निर्मित करते हैं, क्या उस रूप को चिन्ह पाते हैं? नहीं। उसका कारण है कि उनकी यात्रा रूप से अरूप तक उस दृष्टा से ज्यादा संपन्न रही है, ज्यादा गहरी रही है। और जब रूप से अरूप की ओर यात्रा होती है तो उसकी संग, उसका संघनन, उसका घनत्व बहुत बढ़ जाता है। और तमाम तरह की कलाएँ अपने अंतिम चरण में, अपनी संपन्नता में या अपनी श्रेष्ठता में रूप से अरूप की ओर जाती हैं। हम जब शुरू में चीज़ों को कम समझते हैं तो हमें हमें बहुत सामान्य संगीत अच्छा लगता है, लेकिन जब हम बहुत आगे बढ़ते हैं तो हम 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 रस की अनुभूति करते हैं शास्त्रीय संगीत में। और शास्त्रीय संगीत में आप देखेंगे कि सब कुछ एब्स्ट्रैक्ट है। क्यों है? क्योंकि वो रूप से आया था, पहले शब्दों से आबद्ध था, शब्द के अर्थों से आबद्ध था, लेकिन धीरे धीरे वो चीज़ छूटती गई और अंत में केवल ध्वनि रह गई। वो ध्वनि एक लय में तब्दील हो गई, तब वो ध्वनि भी न रही, वो लय हो गई। तो ये जो ये जो ये जो सफ़र है कलाओं का, रूप से अरूप की ओर, ये बहुत महत्वपूर्ण सफ़र है और इसको आप कई तरह से देखोगे। कई लोग सवाल करते हैं कि पेंटिंग समझ में नहीं आती, कई लोग कहते हैं कि आपने क्या बना दिया, कई तरह की चीज़ें हैं। और असल में उसका कारण यह है कि यात्रा जो है वो पूरी तरह से नहीं हो पाई है। मतलब कि हम कलाओं को समझने की जो क्षमता होती है उसको विकसित करने का अभी परिवेश कम से कम भारत में और दक्षिण एशिया में नहीं बना पाए हैं। तो ये जो यात्रा है कला को समझने की, उसको आत्मसात करने की, उस उसकी विरलता या कमी की वजह से हम कलाओं के साथ में तुरंत नहीं जुड़ पाते हैं। क्योंकि अगर कोई कलाकार किसी अमूर्तन को घड़ रचता है, घड़ता है, तो उस अमूर्त तक उसकी आने की जो यात्रा है, उस यात्रा को उस दृष्टा ने समझने के उस दौरान में, उस चरण में नहीं अपनाया है। आप, हम बार बार इस बात को इंगित करते हैं कि विदेशों में बच्चों को पेंटिंग्स के म्यूजियम्स में ले जाया जाता है, पेंटिंग्स की गैलरियों में उनको बताई जाती है, शिल्प के साथ में खड़े रहकर उसकी विशेषताओं के बारे में बात की जाती है, भवनों के रूपाकारों पर बात की जाती है, और ये बहुत छोटी कक्षा से शुरू हो जाता है। और जब बच्चा किशोरावस्था और युवावस्था तक आता है, तब वो उस रूप से, उस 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 उस, उस कला से वो रूबरू हो चुका होता है और वो उसके भीतर वो क्षमता उत्पन्न हो चुकी होती है कि वो उसका आस्वाद ले सके। अब हमारे यहाँ पर ऐसी स्थिति न होने की वजह से कलाकार की यात्रा तो किसी रूप से अरूप तक की है। मान लीजिए हिम्मत शाह की ही बात करें हम, तो उन उनका जो शिल्प है वो तो उतनी यात्रा कर चुका है कि वो उस तल पर आ गया है, लेकिन हम जो देख रहे हैं हमारी यात्रा उस तल तक नहीं रही है। तो ये एक एक ऐसी चीज़ है जिसमें भारत को सोचना पड़ेगा और उसके लिए प्रयास करने होंगे, कलात्मक प्रयास करने होंगे। आप नागजी पटेल का शिल्प हो या पंकज गहलोत का शिल्प हो, आप देखोगे वो सारे ही रूप अरूप की ओर यात्रा कर रहे हैं। यही चीज़ संगीत में है, यही नाटक में है, यही चित्रकला में है, सारी तमाम तरह की कलाओं में रूप से अरूप की यात्रा है। और ये जो रूप से अरूप की यात्रा है, यही दृष्टि का विस्तार है। हम एक चीज़ और आज बात करना चाहेंगे कि कलाओं की आपस में आवाजाही है।
आपस में आवाजाही ऐसे इस तरह से कि तमाम कलाएँ आपस में संबद्ध हैं। इसलिए भी संबद्ध है कि अंतिम अवस्था जो अवस्था है, वो रस की अवस्था है। मैं चूँकि साहित्य भाषा के द्वारा बात कर रहा हूँ, इसलिए इस शब्द का उपयोग भाषा की तरह से कर रहा हूँ। लेकिन ये सच है कि तमाम तरह की कलाओं का जो अंतिम सोपान है, वो रस अवस्था को प्राप्त करने का है। और ये जो रस अवस्था है, ये अवस्था तमाम कलाओं की एक में या एक साथ गुथी हुई है। तो ये जो अगर आप संगीत में निपुण होना चाहते हैं या नृत्य में निपुण होना चाहते हैं या चित्रकला में निपुण होना चाहते हैं तो आप आप देखिएगा, अगर आप कोई एक रास्ता पकड़ेंगे तो आप दूसरी दूसरी कलाओं से अपने आप अपने मन को उधर जाता हुआ पाएँगे, उससे खुशी महसूस करते हुए पाएँगे। तो ये जो मन है, इस मन की उत्कट जो अभिलाषा है, ये अभिलाषा असल में कलाओं के उस एकत्व को कलाओं के अंतर संबंधों को स्पष्ट करती है। कलाओं की आपस में आवाजाही है। आ, मैं इसको आपको इसलिए मैं कुछ कविताएँ सुनाता हूँ कि कोई चित्रकार कैसे कविता लिखता है और कोई कविता में कैसे चित्र आ जाता है। मेरे पास में एक दो कविताएँ हैं, मैं आपको सुनाना चाहूँगा और अगर आप कहोगे तो मैं अपनी कविता भी आपको सामने रखूँगा। देखिए आप, जय स्वामीनाथन की एक कविता मेरे सामने है। जय स्वामीनाथन बड़े चित्रकार रहे हैं भारत के। कविता सुनाना चाहता हूँ कि कैसे एक कला का दूसरी कला में आवाजाही होती है और दृष्टि का विस्तार किस तरह से है। वे लिखते हैं, अगर जय स्वामीनाथन के चित्रों को अगर आपने देखा है तो आप महसूस करेंगे। वे कहते हैं, कविता का शीर्षक है दूसरा पहाड़। यह जो सामने पहाड़ है, इसके पीछे एक और पहाड़ है। यह जो सामने पहाड़ है, इसके पीछे एक और पहाड़ है जो दिखाई नहीं देता। धार धार चढ़ जाओ इसके ऊपर, धार धार चढ़ जाओ इसके ऊपर, राणा के कोट तक, और वहाँ से पार झांको तो भी नहीं। कभी कभी जैसे यह पहाड़ धुंध में दुबक जाता है। कभी कभी जैसे यह पहाड़ धुंध में दुबक जाता है और फिर चुपके से अपनी जगह लौटकर ऐसे स्थिर हो जाता है, मानो कहीं गया ही न हो।
देखो न, वैसे ही आकाश को थामे खड़े हैं दयार, वैसे ही चमक रही है घराट की छत, वैसे ही बिछी है मक्की की पीली चादरें और डिंगली में पूछ हिलाते डंगर। ज्यों के त्यों बने हैं, ठूंठ सा बैठा है चरवाहा। ठूंठ सा बैठा है चरवाहा, आप कहते हो वह पहाड़ भी वैसे ही धुंध में लुपका है, उबर जाएगा। अजी जरा आकाश को तो देखो कितना निर्मल है। न कहीं धुंध, न कोहरा, न जंगल के ऊपर अटकी कोई बदली की फुही। वह पहाड़ दिखाई नहीं देता महाराज, उस पहाड़ में गुजरों का एक पड़ाव है, वह भी दिखाई नहीं देता। न गुजर, न काली पोशाक तनी कमर वाली उनकी औरतें, न उनके मवेशी, न झबरे कुत्ते। रात में जिनकी आँखें अंगारों सी धधकती है, इस पहाड़ के पीछे जो वादी है न महाराज, वह वादी नहीं, उस पहाड़ की चुप्पी है जो बघेरे की तरह घात लगाए बैठा है। ये कविता अब देखिए, इसके बिंब, इसका विन्यास, इसकी ध्वनियाँ, इसमें उपयोग में लिए गए शब्द कितने कितने चित्र रचते हैं। तो हम हम जिस बिंदु पर बात कर रहे हैं कि कलाओं की आपस में आवाजाही है, एक, एक हिंदुस्तान के एक बड़े चित्रकार ने एक बड़ी कविता रची है। ऐसे ही पिकासो की कविता सुनाता हूँ मैं आपको। पिकासो की कविता का शीर्षक है अपने एकांत में। अपने एकांत में चुप रहो, कहो नहीं कुछ भी। अब एक, एक चित्रकार एक कविता रच रहा है। ये जो आवाजाही है ये कितनी महत्वपूर्ण है। ये इसलिए भी मैं कह रहा हूँ कि हमारे कलाओं का जो कलाओं में जो संपन्नता होनी चाहिए उसकी अगर कमी दिखाई देती है तो उसका कारण है कि कलाओं के बीच में आवाजाही नहीं है। अगर एक संगीत का कंसर्ट हो रहा है, अगर कहीं कोई सुगम संगीत या शास्त्रीय संगीत की सभा है तो वहाँ बहुत कम चित्रकारों को देखा जाएगा। और अगर कहीं नाटक हो रहा है तो वहाँ वहाँ बहुत कम संगीतकार होंगे। और कहीं कहीं संगीत बज रहा है या कहीं चित्र बनाए जा रहे हैं तो वहाँ बहुत कम संगीतकार आएँगे। तो ये जो स्थितियाँ हैं, ये स्थितियाँ आज के इस परिवेश में इस बात को बल देती हैं कि कलाओं की आवाजाही यदि नहीं होती है तो निश्चित रूप से इन कलाओं का बहुत ही आ, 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 भला नहीं होने वाला है। इन इन कलाओं के विकास के लिए, इन कलाओं की यात्रा के लिए आपकी दूसरी कलाओं के साथ में आवाजाही बहुत ज़रूरी है। आ, कैसे कर रहा है पिकासो? एक अपने एकांत पर वो एक कविता रच रहा है कि अपने एकांत में चुप रहो, कहो नहीं कुछ भी। अपने एकांत में चुप रहो, कहो नहीं कुछ भी कि कैसे सड़क भरी है सितारों से और कैदी खाते हैं कबूतर और कबूतर खाते हैं पनीर और पनीर खाता है शब्द और शब्द खाते हैं पुल और पुल खाते हैं निगाहें। अपने एकांत में चुप रहो, कहो नहीं कुछ भी कि कैसे सड़क भरी है सितारों से और कैदी खाते हैं कबूतर और कबूतर खाते हैं पनीर और पनीर खाता है शब्द और शब्द खाते हैं पुल और पुल खाते हैं निगाहें और निगाहें कटोरे चुंबनों से भरे हुए कैसे हर चीज छिप जाती है अपने पंखों में तितली रात पिछली गर्मियों में बार्सिलोना के एक कैफे में। अब आप देखिए कि एक चित्रकार का, एक एक चित्रकार का जो रचाव है, वो अपनी विधा को तोड़कर उसी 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 त्वरा को उत्पन्न कर रहा है, उसी इमेज को ला रहा है, जिस इमेज तक उस कलाकार की यात्रा रही है। तो ये कलाओं की आवाजाही पर हम बात कर रहे थे। इसमें अगर मैं भारतीय भारतीय किसी उदाहरण को लेता हूँ तो आप देखिए कणाद अगर ऋषि की हम बात करें तो किस तरह से एक वैज्ञानिक की भी कलाओं को लेकर आवाजाही है। अभी भारतीय मतलब कुछ वर्षों पहले एक प्रयोग हुआ था गॉड पार्टिकल को लेकर कि वो जो अंतिम जिससे सृष्टि का निर्माण हुआ है वो कण कौन सा है, तो तब कणाद को बहुत याद किया गया था। और आप देखिए कि एक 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 ऋषि, एक साधारण सा व्यक्ति परमाणु की बात करता है, उस युग में बात करता है जिस युग में कोई कोई आपके पास में ऐसा उपकरण नहीं था कि आप छोटी चीजों को देख पाएँ। वो परमाणु का आ, आ, जो वर्णन करते हैं और परमाणुओं का जिस तरह से विभाजन बताते हैं वो चौंकाने वाला है। अब मैं इसके साथ में ये जोड़ना चाहता हूँ कि ये जो महर्षि कणाद का परमाणु है, ये परमाणु उनकी आध्यात्मिक निष्पत्तियों पर खरा उतरता है। और वही परमाणु बहुत ताजुब है कि हिग्स बोसोन जिस गॉड पार्टिकल को खोजा गया, पीटर हिग्स और सत्येंद्रनाथ बोस के नाम को लेकर जिस पार्टिकल का नाम रखा गया, वो अपनी वैज्ञानिक और भौतिक उपलब्धियों में वैसा के वैसा, वैसा ही वैसा अभौतिक है। तो एक ऋषि आध्यात्मिक निष्पत्तियों को प्रदान कर रहा है और दूसरा भौतिक निष्पत्तियों को, और ठीक दोनों एक ही तरह से सोच रहे हैं। ये जो सोचना है, यह जो देखना है, यह जो दृष्टता है, यही कला है। हम हम विज्ञान के बहाने या और किसी भी किसी भी विषय के बहाने हम कलाओं का विस्तार उसके साथ एकाकार से पा सकते हैं। कलाओं का समाज से संवाद भी लगभग बंद हो गया है। अभी आप देखोगे तो एक बहुत गजब की स्थिति यहाँ देखने को मिलती है कि किसी कलाकार से हम पूछते हैं, मान लीजिए मुझसे ही कोई पूछ ले कि आपका समाज से सराको, सरोकार कितना है तो मेरे पास कोई जवाब नहीं है। मेरी कला का समाज से सरोकार हो ऐसी, ऐसे क्षणों को मैं ढूंढ नहीं पा रहा हूँ। और यही स्थिति सारे कलाकारों की है। जब कला का, कलाकार से सरोकार है तो उसका समाज से सरोकार होना भी अत्यावश्यक है, अनिवार्य है। लेकिन इस स्थिति को बाजार ने तोड़ दिया है, वर्तमान व्यवस्थाओं ने भंग कर दिया है। और यहाँ पर एक बड़ा नुकसान विश्व तल पर यह हुआ है कि जब कलाओं को बाजार तोड़ता है, कलाओं को बाजार बिखेरता है, तो कलाओं के अस्तित्व पर कौन बात करेगा? और कलाएँ जो समाज के लिए है, उस समाज में कलाएँ कैसे जीवित रहेंगी? ये जो बुनियादी सवाल है कि कलाएँ जीवित रहे, उसके लिए ज़रूरी है कि समाज का उसके साथ में लगाव हो, और समाज का कलाओं के साथ में लगाव हो, ये तब ज़रूरी है, उस कलाकार के लिए ज़रूरी है कि वो अपनी कला को समाज के सापेक्ष रचे, अपनी कला को समा, समाज के सापेक्ष ले जाए। लेकिन बाजार बीच में आ गया है। अभी मुझे बहुत बड़ा ताजुब होता है, कई बार प्रदर्शनियों में जाते हैं और देखते हैं, और प्रदर्शनी हॉल है, किन्हीं कलाकारों की वहाँ पर पेंटिंग्स लगी है, या एक कलाकार की पेंटिंग्स लगी हैं, एक ही एकल या सोलो शो है। बहुत ताजुब होता है कि वहाँ पर पचास लोग होंगे, साठ लोग होंगे, सौ लोग होंगे, कोई भी पेंटिंग्स नहीं देख रहा है, वे सब बातों में मशगूल है। और मैं पिछले कई कई वर्षों से इस बात को नोट कर रहा हूँ और इस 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 पर एक तरह से गहरे तरीके से सोचने की कोशिश कर रहा हूँ कि ये जो ये जो स्थितियाँ हैं, अगर आप खुद अगर किसी एग्जीबिशन के इनोग्रेशन पर जाएँगे और अगर आप एक तीसरी दृष्टि से उस पूरे माहौल को देखेंगे, अगर आप बर्ड व्यू से देखेंगे तो आपको लगेगा कि उस पेंटिंग के पास में, उस कला के पास में ठहरने वाले बहुत कम लोग हैं।
वो आपस में ही बतिया रहे हैं। मैं नहीं कह रहा कि बतियाना नहीं चाहिए, मैं नहीं कह रहा कि संवाद नहीं होना चाहिए, होना चाहिए, लेकिन जो अनिवार्य है वो बिल्कुल हाशिए पर है। तो पेंटिंग्स में, पेंटिंग्स की एग्जीबिशन में पेंटिंग्स पर बात नहीं हो पा रही है, उस पेंटिंग से नहीं गुजरा जा रहा है। जब कलाओं के साथ में हम गुजरेंगे नहीं, हमारा अनुभव गहरा नहीं जुड़ेगा, तो मान लीजिए कि वो समाज के सापेक्ष नहीं जा पाएगी। समाज के सापेक्ष जाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हम उन कलाओं के अनुभव से बहुत गहरे से गुजरें, उसके साथ अपना आत्मसातीकरण करें। ताजुब होता है कि एक समारोह होता है आपका आ, आ, किसी स्कल्पचर को लेकर, और आप दो तीन उल्टे सुलटे सवाल दाग कर लौट चलते हो। किसी ने कोई शिल्प घड़ा है, आप ठहर नहीं सकते दस मिनट उस शिल्प के साथ में। जब कलाकारों की ये स्थिति है, मैंने खुद ने देखा है अनेक प्रदर्शनियों में, पिछले पांच वर्षों में अनेक प्रदर्शनियां मैंने इसीलिए देखी, देखने के लिए, और वहां पर मैं मुझे ये गहरी अनुभूति हुई कि पेंटिंग्स के साथ में कोई नहीं गुजर रहा है। मतलब यह है कि कला के साथ में कोई नहीं गुजर रहा है। इसका मतलब यह हुआ कि कला और उस कलाकार के बीच में समाज नहीं है, बाजार है। कलाएं इसलिए निष्पन्न की जा रही हैं कि उसको बाजार उपलब्ध हो सके, और ये जो बाजार उपलब्ध हो सके इसके कुछ निश्चित लोग हैं। समाज बाजार, समाज को बाजार की जरूरत है, लेकिन बाजार समाज नहीं है। ये जो महीन अंतर है कि बाजार समाज नहीं है, इसको कलाकारों को समझने की जरूरत है। यदि हम देखेंगे तो स्थितियां सारी की सारी उसी प्रतिकूलता की ओर जा रही हैं कि कलाकारों ने बाजार को समाज मानकर अपनी कलाओं को रचना शुरू किया है। आप, आप ये तमाम विधाओं में देख सकते हैं। आप नाट्यों में प्रयोग जो हो रहे हैं उसमें भी इस तरह की चीजें हैं, साहित्य में जो लिखा जा रहा है उसमें भी इस तरह की चीजें हैं। तो हमारा कहना यह है कि जो विशुद्ध कलाएं हैं और जिनको समाज सापेक्ष होना चाहिए, वहां पर थोड़ी गहरी भूमिका को निभाने की जरूरत है। अन्यथा हम देखेंगे कि कला आ, निश्चित रूप से, मेरा तो ऐसा मानना है कि ये बाजार कलाओं को समाज से बाहर निकाल देगा। यद्यपि कलाओं की अपनी आंतरिक शक्ति बहुत बड़ी है, कलाएं इतनी जल्दी निर्वासित होने वाली नहीं है। आप और हम और ये बाजार कुछ वर्षों का है, कलाएं तो हजारों हजारों वर्षों से, और मैं तो कहूंगा कि ये जो देश काल का प्रत्यय है इससे भी पार की बात है। तो कलाएं निर्वासित नहीं होंगी, लेकिन उसका ये ये फर्क तो पड़ेगा कि किसी काल विशेष में जीने वाले किसी समाज विशेष को कलाओं से विहीन होना पड़ेगा या स्तरीय कलाओं से रिक्त रहना पड़ेगा। और कलाओं से रिक्त होने का अर्थ है कि आपका होना नहीं होना कोई अर्थ न रखे।
अब देखिए कि हमारे अस्तित्व को लेकर जितनी बातें की गई है, वो ज्ञेय अज्ञेय यानी कि ज्ञाता ज्ञेय के भेद को मिटाने को लेकर बात है, और ये जो मिटाने वाली बात है, ये समाज के सापेक्ष हुए बिना संभव नहीं है। और बाजार आपको ज्ञाता और ज्ञेय बनाए रखना चाहता है। बाजार चाहता है कि समाज को मिटा दिया जाए। किस तरह से मिटा दिया जाए, मतलब कलाकार और समाज के बीच में ये जो बाजार की घुसपैठ है, ये घुसपैठ अनेक रूपों में है। इसी का मैंने उदाहरण दिया अभी कि कविता की गोष्ठी हो रही है और सब्जियों के भाव की बात चलती है। मैंने खुद ने आंखों से देखा है। इसका मतलब ये हुआ कि हम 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 जिस जिस जिम्मेदारी को लेकर आगे बढ़ना चाहते हैं, उस उस जिम्मेदारी से कहीं न कहीं चुक रहे हैं। मैं नहीं, मैं मैं सब पर आक्षेप नहीं लगा रहा हूं। अनेक अनेक लोग हैं जो इसको, इस पर समर्पित हैं, इसके साथ जुड़े हैं। लेकिन अगर हम समाज को बहुत बड़ा मान रहे हैं तो कलाओं को भी उतना बड़ा होना होगा, बस इतना सा कहना है। और कलाएं तभी बड़ी हो सकती हैं जब वो समाज के सापेक्ष होंगी। आधुनिकता, अब हम हम कलाओं के साथ में, मैं एक बात मुझे अभी याद आ गई तो मैं कहना चाहूंगा कि हम अक्सर आधुनिकता की बात करते हैं या हम ऐसी चीज की बात करते हैं कि जो चमत्कार उत्पन्न कर दे, जो हमें आ, हमें लगे कि अरे वाह ये क्या, इस तरह से हमारी प्रश्नाकुलता बढ़ा दे। तो प्रश्नाकुलता जो बढ़े वो तो ठीक है, लेकिन हम किसी के अनुगामी हो जाए बिना उसके किसी सैद्धांतिक आधार के, बिना उसकी किसी सांस्कृतिक जड़ के, ये कलाकारों के लिए बहुत खतरनाक होगा। तो खास तौर से चित्रकला को लेकर मैं कहना चाहता हूं कि भारतीय चित्रकला जो रूप से अरूप की ओर जाती है वो बहुत गहरी है। वो यूरोप की जो चित्रकला रूप से अरूप की ओर जाने वाली है उस वैसी नहीं है। यूरोप में जो रूप से अरूप की ओर जाया जा रहा है वो अंततः रूप पर ही ठहरा हुआ है। अगर पिकासो अपने घनवादी चित्रण में किसी चेहरे को अलग तरह से प्रस्तुत करता है तो वो रूप का ही प्रतिरूप कर रहा है, लेकिन हम रूप को छोड़ देने वाली कला पर हैं। मैं आपको उदाहरण देता हूं कि भारत में जितने मंदिर बने हुए हैं, जितने भी मंदिर, आप सारे मंदिरों के बाहर श्रेष्ठतम कलाएं जो उस समाज और उस उस समय के शासन द्वारा संभव थी वो रची गई हैं। सुंदरतम मूर्ति शिल्प, सुंदरतम श्रेष्ठतम कृतियां वो बाहर रूप से आपका साक्षात कराने के लिए है। लेकिन जब आप उस रूप का साक्षात कर लेते हैं और उस मंदिर के अगले चरण में जाते हैं, अर्थात आप अगर उस मंडप की ओर जाते हैं, तब आप एक भिन्न तरह की रचना प्रक्रिया देखेंगे। वहां पर जो मूर्ति शिल्प है या वहां का जो स्थापत्य है वो वर्तुल है, तमाम तरह के मंदिरों में, किसी, चाहे आप द्राविड़ शैली के मंदिर लो, बेसर शैली के मंदिर लो, उत्तर भारत के या दक्षिण भारत के, अंततः जब आप द्वितीय तल में जाते हो तब आपको ये महसूस होगा कि वो आपको वर्तुल करता है। तब आपकी कलाएँ जो एक आनंदप्रद अवस्था में थी, मनोरंजन की स्थिति में थी, लावण्य तक ठहराए हुए थी, वही लावण्य अब आपके चिंतन तल पर पहुँचता है। और जब आप ठीक मंदिर के गर्भगृह में जाओगे तो वहाँ तमाम तरह की चीजें मिट जाती हैं। वहाँ पूरी तरह से अमूर्तन है, केवल एक प्रतीक होगा बीच में। वो प्रतीक इसलिए कि कहीं आप भूल न जाओ, कहीं आप कुछ आपसे छूट न जाए, कहीं आप कहीं कहीं विचलित न हो जाओ, इसलिए किसी एक देव का, किसी एक देवी का, किसी एक आराध्य का प्रतिरूप होगा, अन्यथा आपके तमाम गर्भगृह आपको अमूर्तन की ओर ले जाते हैं। तो ये जो अमूर्तन की यात्रा है भारतीय कला की, वो अमूर्तन की यात्रा यूरोपियन अमूर्तन की यात्रा से बहुत भिन्न है। अगर पॉल क्ली किसी मॉडर्न पेंटिंग को बनाता है, वह जब आपके रूपाकारों से गुजरता है, वह जब रेखा गणितीय लकीरों को लाता है, तब वो उस उस अवस्था की ओर नहीं जा रहा है। मैं उसकी कला की बुराई नहीं कर रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ प्रत्येक कला का अपना जो दर्शन है वो उसकी संस्कृति की जड़ों में छिपा है, उसकी संस्कृति के, उसकी जो संस्कृति सींची गई है ना बरसों बरसों लोगों की साधना से, आराध्य से, लोगों के अपने काम से, उन ऋषियों के काम से, तमाम तरह के कलाकार ऋषि ही हैं। तो भारतीय संस्कृति की जो जड़ें हैं, वो जो अमूर्तन है, वो पाश्चात्य अमूर्तन से नितांत भिन्न है। हम ज्ञाता ज्ञेय के भेद को मिटाने पर भूमा की अवस्था की बात कर रहे हैं। वहाँ पर आपकी दृष्टि को भिन्न तरीके से केवल रूप पर ही अटकाए रखने की बात है। आप किसी भी पाश्चात्य चित्रकार को लीजिए, आप अमेरिकन कला लीजिए, चाहे आप अमेरिकन कला की किसी स्थिति को देखेंगे तो वहाँ वहाँ अगर सौ साल पहले के जो चित्र हैं और अभी के जो चित्र हैं, अभी का जो अमूर्तन है, यहाँ तक कि मैं तो ये कहना चाहूँगा कि आप किसी कृति को सजते हैं, विकृति को नहीं सज रचते। और समय ऐसा आ गया है कि अब जब आप में कृति को रचने की क्षमता न रही तो अब आप विकृति को रचने लग गए हैं। और ये जो विकृति को रचना है, ये आपके लिए ही घातक है, ये हमारे अपने लिए ही खराब हो सकता है। ये जो कृति और विकृति, ये जो फर्क है, ये भारतीय दर्शन या भारतीय कला का जो जो सोपान है, भारतीय कला में जिस तरह से यात्रा की गई है, वो यात्रा ही हमें वहाँ तक ले जा सकती है। आप किसी भी आधुनिक चित्रकार को लीजिए, यूरोप के लीजिए, ऑस्ट्रेलिया के लीजिए, आप देखिए वो बाह्य रूपा, रूपाकारों पर केंद्रित है। उसका रीजन है कि वहाँ की संस्कृति, वहाँ का खाद पानी, वहाँ की जड़ें ही ऐसी हैं कि उन्होंने बाह्य यात्रा की है, रूप की बाह्य यात्रा की है, और रूप की बाह्य यात्रा में ही उनका रूप का बाह्य अमूर्तन है। जबकि भारतीय कलाएँ आंतरिक रूप की यात्रा पर चलती हैं और आंतरिक अमूर्तन पर पहुँचती है। और ये जो अमूर्तन की ओर जाना है, यही कलाओं द्वारा दृष्टि का विस्तार है। हम बात कर रहे थे कलाओं के विस्तार की और कलाओं द्वारा दृष्टि के विस्तार की। तो ये जो दृष्टि के विस्तार हैं, वह वह दृष्टि का विस्तार असंप्रज्ञात की ओर है। अभी अभी मैं ऋतु जौहरी मैडम की पुस्तक पढ़ रहा था दो तीन दिन पहले। तो एक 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 चीज़ उन्होंने बहुत अच्छी तरह से उसमें रखी हुई थी और वो है विषयी और विषय। ये जो विषयी और विषय है, ये जो भेद बना है, इस भेद में आ, कलाकार इसके मध्य में कहीं है। और जब ये भेद मिटेगा तब शायद कला अपनी पूर्णता पर पहुंचेगी। मैं इसको बहुत कम शब्दों में इसको पूरा करना चाहूँगा कि ये जो विषयनिष्ठ होना है, ये विषयनिष्ठ होने का आशय ही इतना है कि हम किसी में पूरी तरह से डूब जाएँ। और विषयनिष्ठ होने का मतलब है कि जिस चीज़ में डूबा गया है, वो चीज़ इतनी इतनी श्रेष्ठता की हो कि वो विषयी के मन तक आ जाए। सरल करते हैं इस बात को कि विषयनिष्ठ होने का मतलब है कि यदि कोई कलाकार किसी रचना को रच रहा है, तब वो इतना इतना एकाकार हो उसके साथ में, उसके साथ में वो तमाम तरह की श्रेष्ठताएँ नियोजित करने को लग जाए कि वो विषयनिष्ठ हो जाए, वह विषयी विषयनिष्ठ हो जाए। और विषयनिष्ठता इतनी श्रेष्ठ हो कि विषयी विषयी न रहे। ये सारा प्रयास हमारी तमाम तरह की, मैं तो कहूँगा गुहाओं से लेकर, अजंताओं की गुहाओं से लेकर अभी तक का जो म्यूरल्स होता है, वहाँ तक यही यात्रा चल रही है। हम इस कला के आयाम को, इस कला की संपन्नता को महसूस कर पाएँगे, आनंद ले पाएँगे, इसका इसकी आशा रख सकता हूँ। यदि आप एक और बात मुझे लगातार याद आती है कि हम हम देखना नहीं सिखाते, हम हम कंप्यूटर सिखा देते हैं बच्चों को, हम फॉरेन लैंग्वेज सिखा देते हैं, लेकिन हम बच्चों को देखना नहीं सिखाते। हम बच्चों को नहीं बताते कि देखो दा, दादी किस परात में आटा गूंथती थी। हम नहीं बताते कि देखो वो जो पुरानी परात है, पुराना जो घड़ा है, हम नहीं बताते कि देखो ये चौखट जो है उस पुराने घर की, गांव के घर की, वो कैसी है। हम ये बच्चे को कभी नहीं बताते कि देखो ये जो झरोखे बने हुए हैं, ये झरोखे किस तरह से बने हुए हैं। हमने जोड़ा ही नहीं, हम जोड़ना भूल गए हैं। जब हम अपनी नस्लों को अपने अतीत से, अपनी सांस्कृतिक उपादानों से जोड़ना ही भूल जाएंगे तो हम कैसे अच्छे कलात्मक परिवेश की आशा कर सकते हैं। सामाजिक बदलाव में कला के विस्तार को कैसे देखते हैं? सामाजिक बदलाव में कला का विस्तार बहुत खतरनाक है, क्योंकि इस पर अभी मैंने बात की थी कि कलाएं कुछ नहीं बदलती। किसी कला के द्वारा न क्रांतियां होती हैं न बदलाव होता है। कला बदलाव के लिए उत्प्रेरक हो सकती हैं, कला बदलाव करेगी ऐसा नहीं हो सकता। तो यही चीज सामाजिक बदलाव के संदर्भ में कला को लेकर है कि कला का विस्तार समाज को संपन्न करेगा, समाज को बदल नहीं सकता। लेकिन समाज को बदलने वाली जो ताकतें हैं, जिसको हम बाजार कह रहे हैं, जिसको हम आधुनिकता कह रहे हैं, जिसको हम नया ढोंग कह रहे हैं, जिसको हम हम कह रहे हैं कि हम कल्चर्ड हैं, ये जो शब्द है कल्चर्ड, ये ये बहुत सतही शब्द है और हम जब इस इसका अनुपालन कर रहे हैं तो फिर फिर वहां कलाएं सामाजिक बदलाव की बात बैठ नहीं पाती है। सर इंदुशेखर जी तत्पुरुष सर श्रद्धेय पूछ रहे हैं कि कला आलोचना में विषयी विषय के भेद को ऑब्जेक्ट सब्जेक्ट के रूप में निरूपित किया है। बिल्कुल सही कहा सर, बिल्कुल ठीक। ये ये इसको सर ने बहुत एलोबरेट कर दिया है, इसको विस्तृत तरह से बहुत अच्छे तरीके से इन दो शब्दों को लेकर कह दिया है। हाँ, ऑब्जेक्ट और सब्जेक्ट का तल कलाओं से बहुत गहरा जुड़ा है, मैं इससे सहमत हूँ सर। और ये विषयी विषय का पर्याय भी वही है। हम बात कर रहे थे, एक चीज जो अंतिम में कहना चाह रहा हूं वो ये कहना चाह रहा हूं कि हम जोड़ नहीं रहे हैं, और जब हम जोड़ नहीं रहे हैं तो हम दृष्टि का विस्तार नहीं कर रहे हैं। हम देखना भूल गए हैं पुराने झरोखों को, पुरानी हवेलियों को। हम बावड़ी पर जाना नहीं चाहते जिसको रचा गया है। हम पेड़ों के पास में पेड़ों को महसूसना नहीं चाहते, और हम नहीं चाहते तो ठीक है, हम हमारी नस्लों को उससे दूर कर रहे हैं, उनके सामने चीज़ों को अनुपस्थित कर रहे हैं। बहुत सारे हेरिटेज भवन ध्वस्त किए जा रहे हैं। बहुत सारी चीज़ें घरों में ऐसी होती हैं जो कलात्मक रूप से बहुत श्रेष्ठ हो सकती हैं, लेकिन उसको कबाड़ में बेच दिया जा रहा है। तो हम हमारी संतति को, हमारे आने वाले नए लोगों को कैसे कैसे बता पाएँगे कि हम संस्कृति के इस चरण से गुजरते हैं और बिना चरण के चीज़ें टिक नहीं पाती, टिक नहीं पाएँगी भी। ये जो दूर कर रहे हैं, कृपया मेरा निवेदन है कि हम आ, हमारे घर में अपने बच्चों को, अपने अपने परिवेश के बच्चों को जितनी पुरानी चीज़ें हैं, जितनी कलात्मक चीज़ें हैं, उसको जोड़ें। यदि ये हो गया तो मैं समझता हूँ कि कला आ, अपने बहुत अच्छे पायदान पर पुनः पहुँच सकती है। आप, आपने मुझे सुना है, बहुत अच्छा लगा मुझे। कोई सवाल हो तो आप ज़रूर, स्वागत है आपका। मैं चाहूँगा कि ये एक तरफा संवाद की बजाय रितु जौहरी मैडम लिख रही हैं, नासदीय सूक्त की बात की मैं पढ़ नहीं पा रहा हूँ, लेकिन सॉरी मेरे इस पे डिस्टर्ब हो रहा है। एक एक ही आ, मैंने पद पढ़ा है उनका, नासदीय सूक्त, और चूँकि यहाँ पर आ, बहुत विज्ञ, मेरे लिए बहुत श्रद्धेय सर तत्पुरुष जी सर भी इसको लाइव देख रहे हैं। मैं आ, इस इस पर पढ़ नहीं पा रहा हूँ तो टिप्पणी नहीं दूँगा, लेकिन हाँ, नासदीय सूक्त मुझे इसलिए प्यारा लगता है कि वो पहली यात्रा है आपकी उपनिषदों की ओर जाने की। मतलब वेदों का जो ये सूक्त है, ये सूक्त आपका वो प्रथम आ, आ, वो वो रास्ता है, वो गेल है, वो वो पगडंडी है जिसके सहारे फिर तमाम तरह के उपनिषद हमारे समक्ष आते हैं, और फिर वो जो वो जो अल्टीमेट ट्रुथ की बात है। ये रितु मैडम, मैंने आपकी किताब में बहुत सारी चीज़ों को चीना है, मैं कोशिश करूँगा कि उस पर हम अलग से और बात कर पाएँ, लेकिन मुझे लगता है बहुत कम किताबें हैं ऐसी जो इस तरह से बात करती हैं। आपने जिस तरह से भारतीय कला और भारतीय कला से जुड़े संदर्भों को लिया है, वे वे बहुत स्तुत्य हैं। मेरी ओर से आप बधाई स्वीकारिएगा। मैं टिप्पणी पढ़ नहीं पा रहा हूं तो मैं कुछ, हाँ, नासदीय सूक्त, boson Higgs, God particle, milky ocean, Kshir Sagar, CERN CERN scientific analysis correlated to Vishnu, Anant Nag etc. Hope we will plan to discuss more. हाँ जरूर मैडम, ये जो ये जो बात अभी आपने की थी बहुत बहुत बिल्कुल सटीक बात है, और नासदीय सूक्त हमें उधर ही ले जाता है। तमाम तरह की जो वेदों की ऋचाएं हैं, मंत्रों की जो अभीप्साएं हैं, उन अभीप्साओं को छोड़कर पहला पहला ये सूक्त है जो हमें, इसके साथ में अदिति सूक्त भी है। ये ये नासदी और अदिति ही हमें हमारे गंतव्य की ओर ले जाते हैं। और मुझे मैं मुझे बहुत प्रसन्नता है कि आ, हमारे राजस्थान में आप जैसे आ, जिस तरह से किताब को लाई हैं उसका बहुत बहुत सारे विद्यार्थी लाभ लेंगे। कोशिश ये भी ये भी एक बहुत बड़ी दिक्कत की बात है। मैं कहना चाहूँगा इस मंच से कि बहुत सारी अच्छी किताबें महाविद्यालयों में, विश्वविद्यालयों में पढ़ने वाले बच्चों को उपलब्ध नहीं है, उनके बारे में बताया भी नहीं जाता है, तो ये भी एक दुखद स्थिति है। मैडम आपका बहुत शुक्रिया। परंतु मैं एक टिप्पणी है, परंतु पुनर्जागरण में तो कला ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी, सर स्पष्ट करें। आ, किस पुनर्जागरण की बात करें हम? हम यदि यूरोप के पुनर्जागरण की बात करते हैं और जिसके सहारे दूसरा जो भौतिक रिवोल्यूशन हुआ अगर उसकी बात करते हैं तो वो भिन्न है। मैं आपको बताता, जो मेरा अपना सीमित ज्ञान है, ये जो पुनर्जागरण की बात है, हम पहले यूरोप से शुरू करते हैं। जो यूरोप में पुनर्जागरण हुआ उसका बहुत बड़ा मंतव्य इतना सा था कि ये जो चर्च की व्यवस्थाएँ थी, ये चर्च के जो बंधन थे, इससे मुक्ति के लिए जो जो भी हो सकता था कलात्मक रूप से, वैज्ञानिक रूप से और अनेक दूसरे आयामों में भी, समाज के अनेक दूसरे फील्ड्स में भी जिस तरह से हो सकता था वो उसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। लेकिन वो समाज एक बंद समाज था। हम अगर मध्यकाल की बात करते हैं तो वो जो वहाँ का जो पुनर्जागरण था वह एक बंद समाज की बात थी। बंद समाज का संदर्भ यहाँ पर मैं ये ले रहा हूँ कि वहाँ पर सारी चीजें सीमित थी और उसमें असीम था तो केवल धर्म आधिपत्य। मैं धर्म भी नहीं कहूँगा, मैं कहूँगा धर्म के नाम पर आधिपत्य। तो ये जो चर्च की सत्ताएँ थी, ये जो पोप की सत्ताएँ थी, ये जगह जगह पर उनके जो प्रतिनिधि थे और जनता जिसकी जिस प्रति, जिन प्रतिबंधों के कारण अपनी चीजें नहीं कर पाती थी, उसी के विरोध में कुछ लोगों ने काम शुरू किया। तो उसके विरोध में हम देखते हैं माइकल एंजेलो का काम देखते हैं, विंची का काम देखते हैं, बहुत सारे इसमें चिकित्सा शास्त्र में देखते हैं, सड़क विज्ञान में देखते हैं, छापा खाने का। बाद में जब मार्टिन लूथर आया तो वो पुनर्जागरण की ही एक तरह से देन थे कि उन्होंने अपने प्रोटेस्टेंट को किया और वो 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 वही था, उसी का प्रतिकार था, जो जो बंधन था उससे मुक्ति के लिए कोशिश की गई। लेकिन वर्तमान संदर्भ में अगर हम देखते हैं तो एक प्रॉब्लम ये खड़ी होती है कि यूरोप का जो पुनर्जागरण है और पुनर्जागरण में जिन कलाओं का विकास हुआ वो उस समय सापेक्ष की बात थी। लेकिन आज का जो समाज है वो इतना खुला समाज है, वो बंद समाज था। बंद समाज इन सेंस कि आपके पास में वो संसाधन नहीं थे कि आप स्प्रेड हो सकें। और जब जो ही छापाखाने के आविष्कार और दूसरे आविष्कार होना शुरू हुए, वैज्ञानिक आविष्कार होना शुरू हुए, तो चीजें स्प्रेड होने लगी। जब वो चीजें विस्तीर्ण होने लगी तो वो चीजें टूट गई और इसमें कलाओं ने निश्चित रूप से योगदान दिया। लेकिन हम आज के समाज में उससे भी ज्यादा खतरनाक स्थिति में है। उसका कारण यह है कि हम एक ऐसे खुले समाज की ओर हैं जो खुलापन आपके भीतर कुछ भी उत्पन्न नहीं करता।
आपको ऊसर बना के रखता है। ये जो खुलापन है, ये खुलापन आपको संपन्न नहीं करता। ये खुलापन आपके भीतर मानवीयता, संवेदना को उत्पन्न नहीं करता। ये जो खुलापन है, ये खुलापन अनेक साजिशों के साथ में हमारे समक्ष आता है। और ये इस युग की सबसे बड़ी कमजोरी है कि हम जब जड़ों से कटकर कुछ प्राप्त करने की कोशिश करेंगे तो वहाँ पर संभव नहीं है कि हम पहुँच पाए। हम कला के बहाने ही बात करें, अगर हम कला के बहाने बात करेंगे तो देखेंगे कि आज कितने कलाकार हैं जो किसी एक एक आ, किसी किसी एक दूसरे कलाकारों के साथ में समय बिताता है, उसकी कला के साथ में बहुत कम है। कितने संगीतज्ञ हैं ऐसे जो जो आ, हम अगर किशोरी अमोनकर की बात करें या और किसी की भी बात करें, कितने हैं कि वो रियाज के उस तल से गुजरना चाहते हैं? नहीं गुजरना चाहते। वो इसलिए नहीं गुजरना चाहते क्योंकि कला से गुजरने का मतलब ये भी है कि आपको एक एक अबूझ यातना से गुजरना होता है, आपको वर्तमान होना पड़ता है और वर्तमान होने में बहुत पीड़ा, बहुत ताकत चाहिए। तो पुनर्जागरण का जो समय था, उस समय में जो कला की भूमिका थी उसने अनेक अलग तरह की चीजें उत्पन्न की। आज के युग में हमारी चुनौतियाँ अलग तरह से है। तो अब आज की चुनौतियाँ किस तरह से है, इसका बहुत सिंपल सा अगर हम समाधान अगर ढूंढना चाहें तो यहाँ मिल सकता है कि हम हमारे आसपास का जो परिवेश और जो कुछ भी अभी भी बचा हुआ है, जो कुछ भी शेष बचा है, हमारे मेले तोड़ दिए आपकी इस आधुनिक व्यवस्था ने, आपकी मॉल संस्कृति ने आपके ग्रामीण हाटों को तोड़ दिया, आपके आपके शहरी विकास ने गाँवों को निगल लिया, आपकी अपनी खनिज लिप्सा ने पहाड़ों को तीतर बीतर कर दिया। जब आपकी सारी व्यवस्थाएँ इस प्रकृति को ध्वस्त करने में लगी हैं, तब आप कला को लेकर क्या कर लेंगे? हाँ, कर सकते हैं यदि हम खुद भी और आने वाले लोगों को भी देखना सिखाएँ, चीजों से जुड़ना सिखाएँ। जब बहुगुणा जी पेड़ से एकाकार कर लेते हैं, पेड़ को देख लेते हैं, पेड़ से मिल लेते हैं, तो फिर कोई उस पेड़ को काट नहीं सकता। वो जिस तरह से पेड़ से चिपकते हैं, वो जिस तरह से उससे जुड़ते हैं, वो इस बात की आश्वस्ति है कि वो पेड़ जीवित रहेगा और जीवित रहा है। यही चीजें कलाओं के साथ में है कि हमारे पास में उपस्थित प्रकृति के तमाम उपादान जिसको नष्ट किया जा रहा है, उनको बचाया जाए।
ये जो नष्ट करने की प्रक्रिया है, ये इतनी धीमी, इतनी अदृश्य, इतनी महीन है कि कलाकारों के सिवा किसी को पकड़ना तो बहुत मुश्किल पड़ेगा। लेकिन कलाकार भी इतना आत्ममुग्ध या इतना आ, इतना असंबद्ध है प्रकृति से कि वो नहीं पकड़ पा रहा है। तो इस तरह से बातें हैं। आप लोग मुझे सुन रहे हैं, मुझे सुना, मैं आपका बहुत धन्यवाद ज्ञापित करूँगा, क्योंकि मुझे लग रहा है कि समय हो चुका है। आप आदेश कीजिए, मैं विराम लेता हूँ और आप सबका बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। चितरंजन जी, गोपे जी का आभार, रितु मैडम का आभार, प्रमोद शर्मा जी, श्रद्धेय प्रमोद शर्मा जी का आभार, आईना उदयपुर जी का आभार, सर तत्पुरुष सर का आभार, मनीषा मैडम का आभार। तो आज का हमारा संवाद ऐसा ही रहा और अगली बार जब हम पुनः मिलेंगे तो कलाओं पर कुछ और ठोस बात करने की कोशिश करेंगे, अपने विचारों को साझा करने की कोशिश करेंगे। मैं आपसे विदा लेता हूँ। सुना उसके लिए धन्यवाद ज्ञापित करके विदा लेता हूँ। बहुत धन्यवाद। जनसरोकार मंच का भी बहुत धन्यवाद कि उन्होंने ये अवसर मुझे दिया। आदरणीय।